नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
भौतिक राशि के संबंध ज्ञात करना। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम किन्हीं दी गई भौतिक राशियों के बीच संबंध ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए इसके लिए हम करेंगे कुछ प्रश्न और शुरू करते हैं अपना पहला प्रश्न कि ये रहा। इसमें क्या दिया गया है देखिए, यह मानते हुए कि किसी कंपित डोरी की आवृत्ति उस डोरी पर आरोपित भार, डोरी की लंबाई और रेखीय द्रव्यमान घनत्व पर निर्भर करती है, सिद्ध कीजिए। और यहाँ पर आपको एक ये सूत्र दिया गया है। तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पर क्या है, ये जो भौतिक राशियां हैं, आवृत्ति हो गई, भार हो गया, लंबाई हो गई, इन सभी के मध्य क्या है, एक संबंध स्थापित किया गया है। तो हमें यहाँ पर इसे सिद्ध करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, देखिए हमें दिया गया है कि किसी कंपित डोरी की आवृत्ति उस डोरी पर आरोपित भार और ये तीन चीजों पर निर्भर करता है। यानी कि यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, देखिए यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो आवृत्ति है वो किस पर निर्भर कर रही है। सबसे पहले यहाँ पर लिखा है भार, तो आप यहाँ पर लिखिए भार। क्या इतनी बात समझ में आई? अब हमें नहीं पता कि भार पर किस तरीके से ये निर्भर कर रही है, तो हम यहाँ पर भार की घात ए कर देंगे, ठीक है, ये जनरली हमने लिख दिया। इसी प्रकार से इन्होंने कहा है कि आवृत्ति किस पर निर्भर करती है, डोरी की लंबाई पर, तो यहाँ पर हम ये लिख देंगे और एल की घात बी। इसी प्रकार से एक और चीज है रेखीय द्रव्यमान घनत्व, जिसे उन्होंने हमें नोटेशंस भी दी हैं कि किसे आप किस चीज से प्रदर्शित कीजिए। तो यहाँ पर रेखीय द्रव्यमान घनत्व को स्मॉल एम से प्रदर्शित करना है, ठीक है, और इसकी घात सी।
तो यहाँ पर हम इन तीनों जो ये हमने यहाँ पर लिखे, ठीक है, जो भी हमने यहाँ पर रिलेशन या संबंध लिखे, इन्हें एक ही लाइन में किस प्रकार से लिख सकते हैं? इस प्रकार से। जो आवृत्ति है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी F की पावर ए, यानी F की घात ए, L की घात बी और M की घात सी, इस प्रकार से लिखा जा सकता है। यहाँ पर यदि मुझे जो ये साइन है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का, इसे हटाना हो तो इसकी जगह पर क्या आ जाता है? इक्वल का साइन आ जाएगा और साथ ही साथ एक विमाहीन नियतांक आ जाएगा, मान लीजिए के। तो ये क्या हो गया? आवृत्ति बराबर के और बाकी जो ये था ये तो एज इट इज आ जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा एफ की घात ए, एल की घात बी और एम की घात सी। क्या इतना समझ में आया? तो शुरुआत आपको पता होना चाहिए कि कैसे करनी है। यहाँ पर हमने क्या किया, जो भी हमें प्रश्न में दिया गया था पहले वो लिखा, फिर इन तीनों को एक ही लाइन में लिखा, फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाया। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि जो के है वो एक क्या है, विमाहीन नियतांक है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसकी कोई विमा नहीं होती है, विमाहीन नियतांक। अब हमें क्या करना है, इसके अलावा जितनी भी राशियां आपको यहाँ पर दिख रही हैं, कौन कौन सी, भार हो गई, लंबाई हो गई, रेखीय द्रव्यमान घनत्व हो गया, इन सभी का हमें क्या करना है, इनकी विमा निकालनी है। यानी कि देखिए, सबसे पहले यदि मैं बात करूं किसकी, आवृत्ति की ही, तो जो आवृत्ति होती है इसका सूत्र क्या होता है, इसका सूत्र होता है वन अपॉन कैपिटल टी, यानी कि जो ये कैपिटल टी है ये आवर्त काल है, यानी कि आवृत्ति बराबर वन अपॉन आवर्त काल। तो यहाँ से यदि मुझे निकालनी हो विमा आवृत्ति की तो क्या आ जाएगी, यहाँ क्या विमा होगी, ये हो जाएगा, क्योंकि जो आवर्त काल है वो समय को प्रदर्शित करता है, यानी कि ये यहाँ अपॉन में है, ऊपर आके ये हो जाएगा टी की पावर माइनस वन। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर हमें जो आवृत्ति है उसकी विमा मिल गई है। ठीक है, अब जो बाकी राशियाँ हैं जैसे कि भार एफ, ठीक है, इसकी विमा क्या होगी, तो जो एफ है ये क्या है, ये बल है, और बल की विमा क्या होती है, M L T minus two होती है। कैसे होती है, आप बल का यहाँ पर सूत्र लिख सकते हैं जो कि है द्रव्यमान गुणा त्वरण, द्रव्यमान के लिए एम आ जाएगा और त्वरण होता है एल टी माइनस टू। तो यहाँ से आ गया भार की विमा। ठीक है, और जो एल है, एल यहाँ पर क्या था, लंबाई थी, तो लंबाई की विमा क्या आएगी, एल ही आ जाएगी, कैपिटल एल। ठीक है, और यहाँ पर जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि आप में से कई लोग शायद थोड़ी सी गलती कर सकते हैं। चलिए पहले आप इसे अपनी कॉपी में निकालिए कि जो यहाँ पर एम है, ठीक है, इसकी विमा क्या होगी। सभी इसे अपनी कॉपी में निकालेंगे। यहाँ पर बताइए कि एम की विमा क्या होगी।
तो क्या आप सभी ने ये निकाला? ये निकाला इसकी विमा? यदि हाँ तो देखो ये थोड़ा सा गलत हो गया। क्यों? क्योंकि आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। M यहाँ पर द्रव्यमान नहीं है, m यहाँ पर रेखीय द्रव्यमान घनत्व है, यानी कि जो m है, मैं यहाँ पर इसका सूत्र लिख देती हूँ, ठीक है। इसीलिए क्वेश्चन में जो दिया गया है उस एक एक पद को आपको ध्यान से देखना है कि क्या है। यहाँ पर जो m होगा वो होगा द्रव्यमान, ठीक है, अपॉन लंबाई, क्योंकि क्या है, रेखीय द्रव्यमान घनत्व है, और द्रव्यमान के लिए क्या आ जाएगा, m आ जाएगा, और लंबाई के लिए L आ जाएगा। इसे थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा m l माइनस वन, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसे हम हाईलाइट ही कर देते हैं। ये चांसेस हैं कि इसमें काफी बच्चे थोड़ी सी गलती कर सकते हैं, और थोड़ी सी गलती भी तो क्या होगा, पूरा जो आप कर रहे हैं ये डेरिवेशन, इसमें ही गलती हो जाएगी। क्या इतनी बात समझ में आए? तो यहाँ पर हमने सभी जो राशि है इनकी विमा ज्ञात कर ली है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, तो देखिए इसे हम यहाँ पर, यदि इस समीकरण को आप देखेंगे, ठीक है, यहाँ पर हमें विमा रखनी है। कैसे? तो यहाँ पर आवृत्ति है, तो यहाँ पर आवृत्ति की विमा आ जाएगी जो कि है t माइनस वन, ये देखिए। उसके बाद बराबर k यहाँ पर आएगा क्या? नहीं आएगा, क्योंकि k एक विमाहीन नियतांक है, ठीक है। F के लिए क्या आएगा, m l t minus two, और f की घात कितनी थी, a थी, तो यहाँ पर आप लिखेंगे इस पूरी विमा की घात a, ठीक है। अब L के लिए क्या आ जाएगा, यहाँ पर ये देखिए ये आ जाएगा, और इसकी घात कितनी है, b है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे L की घात b। इसी प्रकार से यहाँ पर m है और m के लिए आ जाएगा m l माइनस वन और इसकी घात c आ जाएगा। क्या इतना समझ में आया? अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो समान विमाएँ हैं, जैसे कि द्रव्यमान की यदि बात करें तो उनकी घात को जोड़ लेंगे, तो यहाँ पर a है तो आ जाएगा a, ठीक है, प्लस यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है तो a प्लस सी आ जाएगा। इसी प्रकार से आप लिखेंगे L, L के लिए क्या आएगा, यहाँ से आ जाएगा a प्लस यहाँ से b, और यहाँ पर माइनस वन है और minus one multiplied by c minus c हो जाएगा। और t के लिए क्या आ जाएगा, ये माइनस टू है, माइनस टू इंटू ए क्या हो गया, माइनस टू ए, यहाँ पर t नहीं है और यहाँ पर भी t नहीं है। अब यहाँ पर जो बायां पक्ष है, यहाँ पर है t की पावर माइनस वन, तो क्या हम इसे m की पावर जीरो, l की पावर जीरो और t की पावर माइनस वन लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें दोनों पक्ष के समान जो विमा है उनकी घात को कंपेयर करना है, यानी कि यहाँ से जो a प्लस सी है m की घात, वो किसके बराबर आ गया, जीरो के बराबर आ गया, ठीक है। और a plus b minus c किसके बराबर आ गया, ज़ीरो के बराबर आ गया। अब यहाँ पर देखिए t की घात माइनस टू ए और यहाँ पर ये माइनस वन है। यानी कि यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा? ध्यान दीजिएगा, ये माइनस से माइनस कैंसिल, ए कितना आ जाएगा? वन बाई टू, ठीक है। अब यहाँ से ए वन बाई टू मिल गया तो यहाँ से सी कितना आ जाएगा? ये देखिए ए प्लस सी बराबर ज़ीरो तो सी आ जाएगा माइनस ए यानी कि माइनस वन बाई टू, ठीक है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि बी यहाँ से कितना आएगा? ये देखिए, तो ए को आप रखेंगे वन बाई टू, सी को आप रखेंगे चलिए हम पूरी वैल्यू रख देते हैं, ए की वैल्यू रखेंगे one by two plus B minus C कितना है? माइनस वन बाई टू बराबर ज़ीरो। ये क्या आ जाएगा? यहाँ पर सॉल्व कर देते हैं। तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा प्लस का हाफ़ और एक हाफ़ यहाँ है, यानी ये दोनों क्या हो जाएँगे मिलकर वन हो जाएँगे। तो ये आ जाएगा वन प्लस बी बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से बी का जो मान है वो कितना आ गया? माइनस एक आ गया। क्या इतनी बात समझ में आई? अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये देखिए जो ये था, ये समीकरण थी जो, इसमें आप ए बी सी का मान रख लीजिए। तो आप देख लीजिए क्या है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, न्यू बराबर के एफ़ की घात ए था और ए हमें कितना दिया गया है? वन बाई टू, तो आप यहाँ पर रख दीजिए वन बाई टू। उसके बाद क्या था? एल, एल की घात बी, बी कितना है? माइनस वन, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन। फिर था एम, एम की घात सी था और c minus one by two है, तो यहाँ पर माइनस वन बाई टू आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई आपको? यदि यहाँ, तो अब इसके आगे हमें थोड़ा सा मैनिपुलेशन करना है, इसे थोड़ा सा अच्छे रूप में लाना है, जैसे कि क्वेश्चन में चाह रहा है वो हमसे, हमें वही यहाँ पर करना है। तो इसे किस प्रकार से लिख सकते हैं, देखिए के ये L जो है ये ऊपर माइनस वन है, तो इसे हम नीचे लाकर L की पावर वन कर सकते हैं। अब यहाँ पर F one by two upon ये m की पावर माइनस है, तो इसे नीचे ला करके पॉजिटिव किया जा सकता है। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यहाँ पर जो m है, m की पावर भी हाफ़ है, f की पावर भी हाफ़ है, है ना। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए न्यू बराबर k upon L under the root क्या आ जाएगा, f अपॉन m आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई? और जो k है, यानी कि जिसे हम कह रहे हैं विमाही नियतांक, ऐसा देखा गया कि इसका मान है वन बाई टू, ठीक है। K का मान कितना पाया गया, यहाँ पर लिख देते हैं, जहाँ k बराबर वन बाई टू पाया गया, ठीक है। तो ऐसे में जो आवृत्ति है ये कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा न्यू बराबर के की जगह आप लिखिए वन बाई टू और एल की जगह एल आ जाएगा under the root F by M. तो आपने देखा जो हमें प्रश्न में पूछा गया था हमने उसे सिद्ध कर लिया है, यही पूछा गया था, यही हमें सिद्ध करना था। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि अतः ये सिद्ध हो गया।
क्या इतनी बात समझ में आई? तो चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी माध्यम में ध्वनि की चाल, किसकी चाल? ध्वनि की चाल जो कि v है, निम्न राशियों पर निर्भर करती है। और कौन-कौन सी है वे राशि? पहली है माध्यम का घनत्व जिसे रो से प्रदर्शित करना है, और प्रत्यास्थता गुणांक जिसे ई से प्रदर्शित करना है। क्या इतनी बात समझ में आई? यानी कि जो ध्वनि की चाल है वो इन दो राशियों पर निर्भर करती है। अब आगे हमें कहा गया है कि यदि प्रत्यास्थता की विमा, यानी हमें यहाँ पर प्रत्यास्थता की विमा भी दी गई है, तो विमा की सहायता से ध्वनि की चाल का सूत्र ज्ञात कीजिए। यानी कि यहाँ पर तो हमें सिद्ध भी नहीं करना है, ठीक है। पहले तो हमें आइडिया था कि ये सिद्ध करना है तो कुछ इसी तरीके से लेकर आना है, लेकिन यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं दिया और हमें खुद से ही एक सूत्र ज्ञात करना है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले प्रश्न में क्या दिया गया है वहाँ से शुरुआत करेंगे। प्रश्न में दिया गया है कि जो चाल है ध्वनि की वो किस पर निर्भर करती है। पहला है माध्यम का घनत्व, तो आप इसे लिखिए रो और इसकी घात ए लिख दीजिए। हमें नहीं पता ना किस हिसाब से निर्भर कर रही है, तो हमने ये लिख दिया। इसी प्रकार से जो चाल है वो किसी, वो यहाँ पर प्रत्यास्थता गुणांक पर भी निर्भर करती है, तो हमने इसे ये लिख दिया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इन दोनों को एक साथ लिखेंगे जो कि हो जाएगा रो ए ई की पावर बी, ठीक है। यहाँ पर जब हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है वो हटाएँगे तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर आ जाएगा v बराबर k रो ए ई बी, जहाँ पर k क्या है, k एक विमाहीन नियतांक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, विमाहीन नियतांक है। क्या इतनी बात समझ में आई? अब हम क्या करेंगे, अब हमें जो भी ये समीकरण दिख रहा है इसके दाएँ पक्ष और बाएँ पक्ष में जितनी भी राशि है इन सभी की विमा ज्ञात कर लेनी है। सबसे पहले हम बाएँ पक्ष की बात करते हैं, तो यहाँ पर जो चाल है, ठीक है, आप लिख सकते हैं जहाँ, और फिर यहाँ पर चाल की विमा कितनी हो जाएगी, एल टी माइनस वन, यही आएगी, ठीक है। और जो रो है, रो की विमा क्या आ जाएगी, रो की विमा आ जाएगी, यहाँ पर चाल इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो रो की विमा आ जाएगी, कितनी आएगी, अब आपको नहीं पता तो आप क्या करेंगे, आप पहले जो रो होता है घनत्व, इसका सूत्र लिख लीजिए जो कि है द्रव्यमान अपॉन आयतन। द्रव्यमान के लिए आप लिख दीजिए m और आयतन होता है एल क्यूब, जो कि ऊपर आकर एल की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, है ना। तो रो की ये विमा आ गई, तो यहाँ पर लिख दीजिए एम एल माइनस थ्री। और जो यहाँ पर कैपिटल ई है प्रत्यास्थता गुणांक, तो इसके लिए तो हमें प्रश्न में ही दिया गया है M L minus one T minus two दिया गया है प्रश्न में, है ना, तो कोई घबराने की जरूरत तो है नहीं, ये रख दिया। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो सारी इक्वेशन हमें मिली इन्हें हमें, मतलब जो भी हमें यहाँ पर विमाएँ मिली उन्हें हमें यहाँ पर रख देना है। तो आइए देखते हैं हमें क्या मिलता है।
तो v की जगह क्या आ जाएगा? V की जगह आ जाएगा L T माइनस वन, ठीक है, बराबर k यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि हम यहाँ पर विमा के संदर्भ में बात कर रहे हैं। रो की जगह आप लिख दीजिए एम एल माइनस थ्री और इसकी पावर आ जाएगी ए। इसी प्रकार से ई की जगह आ जाएगा M L minus one T minus two और इसकी पावर कितनी आ जाएगी? बी आ जाएगी। अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आप m और यहाँ पर a और b है तो ये a प्लस बी हो जाएगा, फिर आएगा L, ये माइनस थ्री है तो ये माइनस थ्री ए हो गया और इधर माइनस वन था तो ये माइनस बी हो गया। T तो यहाँ पर तो t है नहीं, सिर्फ यहाँ पर है तो ये माइनस टू बी हो गया, ठीक है। अब जो यहाँ पर बायां पक्ष है इसे आप लिख दीजिए m की power zero L one T minus one. अब हम क्या करेंगे, समान राशियों की जो पावर है उन्हें आपस में कंपेयर करेंगे, ए बी सी की जो मान या वैल्यू है उसे ज्ञात करेंगे, है ना। तो यहाँ से देखिए माइनस टू भी किसके बराबर होगा, माइनस वन के बराबर, क्योंकि ये क्या है, टी की घात है। यानी कि यहाँ से आप देख सकते हैं माइनस से माइनस कैंसिल और बी का जो मान आ गया कितना आ गया, वन बाई टू, यही आया सबका। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर ये देखिए एल की जो घात है तो इधर है minus three A minus B बराबर वन, बी का क्या आपने निकाला वैल्यू वन बाई टू निकाला, तो यहाँ पर रख दीजिए माइनस वन बाई टू और यहाँ पर आ जाएगा माइनस थ्री ए बराबर वन। जब ये वन बाई टू इस तरफ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, है ना, इधर माइनस का है, इधर प्लस हो जाएगा तो कितना आ जाएगा बताइए, ये आ जाएगा थ्री बाई टू आ जाएगा, है ना। तो इसे यहाँ पर लिख देते हैं, तो यहाँ से माइनस थ्री ए आ जाएगा थ्री बाई टू। तो यहाँ से आप मुझे बताइए कि ए कितना आएगा, ए आ जाएगा minus three by two into three, ठीक है, और थ्री से थ्री कैंसिल, तो हमें फाइनली ए की कितनी वैल्यू मिल गई, माइनस वन बाई टू मिल गई। अब यहाँ पर आपने देखा सी है ही नहीं, तो हमें ए और बी ही चाहिए था और हमें दोनों की ही वैल्यू मिल गई, एक की वन बाई टू और एक की माइनस वन बाई टू। अब हमें क्या करना है, हमें इन वैल्यूज को यहाँ पर रखना है, तो हमें क्या मिलेगा, देखिए, देख लीजिए क्या लिखा है, रो की पावर ए और ई की पावर बी, तो यहाँ से आ जाएगा ध्वनि की चाल बराबर के रो की पावर ए यानी कि माइनस वन बाई टू और ई की पावर बी और बी वन बाई टू है। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं के ये माइनस हाफ है, इससे आप डिनोमिनेटर में लेकर आएँगे तो ये हो जाएगा अपॉन रो हाफ और ये हो जाएगा वी। और सॉल्व कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसे स्क्वायर रूट के अंदर ले लेंगे, के अंडर दी रूट यहाँ पर आ जाएगा ई अपॉन रो और ये आ गया वी, ठीक है। अब ऐसा पाया गया कि जो के है यानी विमाही नियतांक, इसका मान है एक, यहाँ पर लिख देते हैं इसका मान यदि एक हो तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि जो ध्वनि की चाल है उसका क्या सूत्र आ जाएगा? तो ये वन हो गया, ये आ जाएगा under the root E by rho. तो यहाँ पर हमें जो भी प्रश्न में पूछा गया हमने वो भी दिखा दिया। ये है ध्वनि की चाल का सूत्र। तो मैं उम्मीद करती हूँ यदि इस प्रकार के प्रश्न आपको पूछे जाएंगे तो आप इस तरीके से करेंगे और ये काफी आसानी से आप कर लेंगे।